सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। ITI jobs made easy में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मेरे YouTube channel का पहला video है। मैं थोड़ा आपको अपने बारे में बता देता हूँ। मेरा नाम कुणाल शुक्ला है और मैंने बीई किया हुआ है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। इसके बाद मैंने एमटेक किया है मेंटेनेंस इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट में फ्रॉम MANIT Bhopal. दोस्तों, मुझे लगभग 15 साल का इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एक्सपीरियंस है। तो दोस्तों, जो भी जानकारी मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ आप उस पर 100% ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये जानकारी पूरी तरह से ऑथेंटिक है। अब दोस्तों, बात ये आती है कि मेरा यह चैनल के video किन को देखने चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप इस समय ITI कर रहे हैं मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल फील्ड से, या आप ITI कर चुके हैं इन फील्ड से, या इसके बाद आप job ढूंढ रहे हैं ITI, diploma, even BE करने के बाद मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल फील्ड से, तो इस YouTube channel के video आपके लिए हैं। दोस्तों, अगर आप अपना नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं प्रैक्टिकल फील्ड में इंजीनियरिंग की, जो कि मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल फील्ड से रिलेटेड हैं, तो भी आपको यह मेरा video देखना चाहिए। दोस्तों, इसी तारतम्य में मैं आज आपको इंडस्ट्री में यूज़ होने वाली क्रेन के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, EOT crane हर इंडस्ट्री की एक बहुत ही कॉमन मैकेनिकल इक्विपमेंट है, जिसका काम जॉब्स को उठाने में, शिफ्ट करने में किया जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात आती है EOT crane की। तो EOT crane का फुल फॉर्म क्या है, मतलब ई से क्या है, ओ से क्या मतलब है और टी से क्या मतलब है। दोस्तों, यहाँ मैं एक बात और बोलना चाहूँगा कि हमारे कुछ दोस्त होते हैं जो डिप्लोमा, ITI या इंजीनियरिंग करने के बाद भी job उनको नहीं मिलता है। उसका एक मुख्य कारण है। मैं उस मुख्य कारण के बारे में ये बोलना चाहूँगा कि जब वो job इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो दोस्तों, इंटरव्यू लेने वाले व्यक्ति के पास प्रैक्टिकल नॉलेज ही होता है, वो थ्योरी से बहुत दूर हो चुके होते हैं।
दोस्तों, इसलिए यह उम्मीद करना कि वहाँ पे बैठा हुआ इंटरव्यूअर आपसे थ्योरी पूछेगा, यह सही नहीं है। इसलिए दोस्तों, जब भी आप किसी इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए आपको मेरा यह video देखना चाहिए। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं EOT crane के फुल फॉर्म के बारे में। दोस्तों, EOT crane का फुल फॉर्म होता है ई से इलेक्ट्रिकल, ओ से overhead and for T it is travelling. दोस्तों, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि टी फॉर ट्रैवलिंग है, not travel. सो आप बोल सकते हैं कि EOT crane का फुल फॉर्म है electrical overhead travelling cranes. Again दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। EOT crane जो होती हैं दोस्तों, उसमें अक्सर एक सेंटेंस लिखा हुआ होता है, एक चीज़ लिखी होती है SWL। दोस्तों, जब आप प्रैक्टिकल नॉलेज लेके किसी इंटरव्यू में जाते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्टअप रहता है और आप वहाँ पर अच्छे से सवालों का जवाब दे पाते हैं। तो फ्रेंड, SWL का फुल फॉर्म क्या है EOT crane के परिप्रेक्ष्य में? तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, SWL का फुल फॉर्म है सेफ वर्किंग लोड। जैसे कोई भी EOT crane है, उसमें वह कितने टन तक का लोड उठा सकती है, यह आपको बताता है सेफ वर्किंग लोड। जैसे किसी EOT crane की कैपेसिटी 5 टन है, इसका मतलब है कि उस क्रेन में 5 टन से ज़्यादा लोड कैरी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो कि इंटरव्यू के दौरान आपसे पूछी जा सकती हैं। और मेरी एक बात आप याद रखिएगा, इंटरव्यूअर आपसे वही पूछेगा जो वो देख रहा है, और वो देख रहा है इन सब चीज़ों को दिन भर, क्योंकि वो इंडस्ट्री में रहता है, आप नहीं रहते हैं। इसलिए आपको ये सोचना पड़ेगा कि वो आदमी दिन भर क्या देख रहा है, क्योंकि जो आदमी जिस चीज़ को देखता है उसके मन में वैसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब ये स्लाइड दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसकी फ़ोटो लेकर के जूम करके भी देख सकते हैं। इसमें मैंने EOT cranes के पार्ट्स के बारे में बताया है। दोस्तों, EOT crane के पार्ट्स में पैनल है, जो कि इलेक्ट्रिकल रिलेटेड है, पेंडेंट हैं, पेंडेंट फेस्टून है, पेंडेंट केबल है। दोस्तों आजकल रिमोट कंट्रोल वाली EOT cranes भी आती हैं। इसमें होस्ट होता है और डाउन सॉफ्ट कंडक्टर्स हैं, ट्रॉली फ्रेम है, ट्रॉली फेस्टून है, वायर रोप है, पेंडेंट कंडक्टर ट्रैक है, ब्रिज ड्राइव है, रनवे है जिस पे कि आपकी EOT crane चलती है, इंड ट्रक बम्पर्स हैं, अगर आपकी EOT crane जा कर के कहीं टकराती है तो ये बम्पर उसकी रक्षा करते हैं। और दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, EOT crane के जो सामने के व्हील होते हैं वही उसको ड्राइव करते हैं। पीछे के जो दो व्हील लगे हुए हैं इसमें वो इसको ड्राइव नहीं करते हैं, वो व्हील केवल आइडलर व्हील होते हैं। दोस्तों अगर आप इसका कंपेयर करें अपने ऑटोमोबाइल से तो इसका एकदम अपोजिट होता है। ऑटोमोबाइल में फोर व्हील जो जनरल गाड़ियां होती हैं उनमें पीछे के व्हील आगे की व्हील को गाइड करते हैं, पावर आपके पीछे के व्हीलों में जाता है और आगे के व्हील केवल उसको दिशा देते हैं। तो दोस्तों मेरा ख्याल है आप लोगों को कुछ हद तक समझ में आया होगा EOT crane का स्ट्रक्चर कैसा होता है। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट होता है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपको आंसर दूंगा, लेकिन आपको पूछना पड़ेगा। फ्रेंड्स, टेक्निकल नॉलेज आप जितना अधिक पूछेंगे, जितना अधिक उसके अंदर जाएंगे, उतना ही बूस्टअप होगा। इसलिए पूछने से कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। चलो दोस्तों अगली स्लाइड देखते हैं। दोस्तों EOT crane दो प्रकार की होती हैं, single girder EOT crane and double girder EOT crane. ये आपके सामने सिंगल ग्रेडर EOT crane का चित्र दिखाई पड़ रहा है और अगर मैं डबल ग्रेडर EOT crane की बात करूं तो ये है डबल ग्रेडर EOT crane. अगर मैं दोस्तों आपसे पूछूं कि इस सिंगल ग्रेडर EOT crane और डबल ग्रेडर EOT crane में क्या फ़र्क नज़र आ रहा है तो आप क्या बताएंगे? दोस्तों सिंगल ग्रेडर EOT crane में आपको जो हॉइस्ट है वो इसके फ्लेंज के नीचे लगी हुई है, ठीक है दोस्तों, और इसमें डबल ग्रेडर में हॉइस्ट है वह इसके ग्रेडर के ऊपर लगी हुई है। तो दोस्तों इससे स्पष्ट है कि सिंगल ग्रेडर EOT crane में एक ग्रेडर होता है, वो तो आपको पता ही है, दिख ही रहा है। डबल ग्रेडर में दो ग्रेडर होते हैं, लेकिन इसका टेक्निकल डिफरेंस ये है कि सिंगल ग्रेडर EOT crane में जो हॉइस्ट होती है वो फ्लेंज के नीचे लगी होती है, जबकि डबल ग्रेडर EOT crane की हॉइस्ट इसके ग्रेडर के ऊपर होती है। अब दोस्तों यहीं पर एक क्वेश्चन और बनता है मेरे यूज़ के हिसाब से, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा दोस्तों? अगर आपका होस्ट नीचे है और आपका होस्ट ऊपर रखा हुआ है ग्रेडर के, तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? दोस्तों प्रैक्टिकल फील्ड की जब हम बात करते हैं तो ये हमारा job लिमिटेशन हो जाता है। अगर आपका job बहुत ज़्यादा लंबा है तो आपके वर्कशॉप में उस जगह पर आपको डबल गर्डर EOT crane ही लगाना पड़ेगा। सिंगल गर्डर EOT crane में job कम लेंथ के ही वह उठा पाएगी। दोस्तों अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई है तो मुझसे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा पहला पार्ट EOT crane का। अगर आपको अच्छा लगा है मेरा यह video तो दोस्तों मैं इसके बाद इसका पार्ट 2 बनाऊंगा। प्लीज़ मुझे कमेंट करके आप बताइए। धन्यवाद दोस्तों।